Viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video made for Capricorn. मकर राशि के जातकों के लिए आप लोग के लिए मैसेज है कि March के month में आपके पास बहुत ही आ, कह, कह सकते हैं बहुत ही टफ सिचुएशन है थोड़ी सी। तो अभी से ही माइंड सेट कर लीजिए कि आप आराम से बैठने वाला समय नहीं है March में आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए March में थोड़ा सा समय जो है वो स्ट्रगलिंग रहेगा। ये अब ये स्ट्रगल ऐसा है कि जैसे होता है ना कि व्यक्ति स्ट्रगल कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है और बीच में ही उसके पास एक अपॉर्चुनिटी आ गई, तो ये अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से जानी नहीं चाहिए। यूनिवर्स आपको एक मौका दे रही है आपको सक्सेस होने के लिए। तो ये आपके relationship हो चाहे आपकी फाइनेंशियल कंडीशन हो, इन बोथ केसेस, दोनों ही केसेस में आपके पास यहाँ पे यूनिवर्स आपको एक किस्मत की चाबी दे रही है, वो हाथ में आपके आनी ही आनी चाहिए अगर आपको बेटर सिचुएशन अपनी life में चाहिए है तो। कई लोग हो सकता है व्यंग करें आपको, कई लोग जो हो सकता है जैसे होता है ना कि परेशान करने की कोशिश करें, तो प्लीज़ उनकी तरफ ध्यान मत दीजिएगा। हो सकता है कि उसकी वजह से आपको रात में नींद ना आए। एक ही टॉपिक पे बार बार सोचते सोचते कभी ऐसा होता है ना कि हम एक ही चीज़ से बार बार रोज़ सोच रहे हैं, फिर एक अगले दिन कुछ और सोच रहे हैं, तो रात की नींद खराब हो रही है। तो प्लीज़ अपने आप को क्लींस करके रखिए, नेगेटिविटी से दूर रखिए, किसी हीलर से कांटेक्ट करिए जो आपकी नेगेटिविटी को निकाल सके। मैं भी एक रेकी हीलर हूँ, मेरे पास भी आ सकते हैं, तो मैं इस पर आपके वर्कआउट कर सकती हूँ। तो या जिसके पास भी आप जाना चाहें जा सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद से कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अपने आप से भी खुद से इस नेगेटिविटी को प्लीज़ हटाइए, ठीक है। इस नेगेटिविटी को हटाने के लिए ज़रूरी है कि बैलेंस डाइट लीजिए, जो ज़िंदगी में अच्छा लगता है वो करिए। नेगेटिव लोग और नेगेटिव लोगों की बातों को आप प्लीज़ ज़्यादा दिल, दिल पे मत लीजिएगा, क्योंकि प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, हो जा, हो जाएगी तो फिर आप सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाएँगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि प्रॉपर पूरी नींद लीजिए, टाइम से सो जाइए, ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करिए मोबाइल और लैपटॉप पे सोच सोच के और फिर टाइम वेस्ट हो रहा है, टेंशन हो रहा है काम का, क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कि थोड़ा सा रहेगा, कोई बीस टाइप का व्यक्ति आपसे काम निकालने की, निकलवाने की पूरी कोशिश भी करेगा। तो इस तरह के व्यक्तियों जो हैं, इस तरह के जो है लोग हैं, नेगेटिव लोग हैं, इनसे थोड़ा सा बच के रहिए। आपके यहाँ पे कॉन्फिडेंस अच्छा दिखता है, कॉन्फिडेंट रहेंगे नो डाउट, और यही कॉन्फिडेंस आपको उस ईविल टाइप के व्यक्ति से बचा ले जाएगा। तो इस ध्यान रखिएगा कि अपनी क्लींजिंग करते रहिए या करवा लीजिए किसी हीलर से तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करवा पा रहे हैं तो खुद कर लीजिए, बहुत सारे मेथड्स हैं। प्रॉपर डाइट लीजिए, ठीक से पानी पीजिए, नियम से चलिए और अपनी नींद पूरी करिए। और जो नेगेटिव लोगों की जो बातें हैं प्लीज़ दिल पे मत उसको लीजिए, उसको अपने दिल पे या दिलो दिमाग में सोच सोच के भी नींद मत खराब करिएगा। आपके यहाँ ये भी मैसेज आ रहा है जस्ट लाइक अ एम्परर, जैसे एक राजा होता है, कॉन्फिडेंट होता है, युद्ध करता है ना, जीतने की कोशिश करता है, तो उस तरह की योद्धा वाली क्वालिटी मैं देख पा रही हूँ आपके अंदर March में रहेगी। You will fight for your situation, आप लड़ेंगे अपने सिचुएशन के लिए। आपको यहाँ पे यही मैसेज आ रहा है कि आप इस वक्त March के month में बहुत ही मेहनती लोग हैं, इस तरह का एटीट्यूड मुझे दिख रहा है March के month में। तो just it is a very good condition कि आप देखिए, जब भी इंसान स्ट्रगल करता है, फाइट करता है, उसके ज़िंदगी में बहुत सारे चेंजेस आते हैं। तो क्या होता है कि हम बहुत सारी चीज़ों को सीखते भी हैं। तो ये से मैसेज आ रहा है कि अपनी इंटेलिजेंसी को इस्तेमाल भरपूर करिएगा। आप लोग इंटेलिजेंट पर्सन होते हैं, इंटेलिजेंसी का प्रयोग करिएगा, अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल पूरी तरीके से करिए। बुद्धिमान व्यक्ति लोग होते हैं, आप लोग की क्वालिटी होती है मकर राशि की। और आप लोग के लिए अभी मैसेज आ रहा है क्योंकि जो आपकी मदर गॉडेस है, मदर नेचर आपको पूरा पूरा सपोर्ट दे रही है। आपको आपकी life में स्थिरता आएगी, स्टेबिलिटी आएगी, आपके relationship में स्टेबिलिटी आएगी, आपके पैसे में अगर तंगी चल रही है तो उसमें स्टेबिलिटी आएगी। आपको बस एक काम और करना है, अपने ज़िंदगी में बैलेंस बना के चलिएगा, अपने पैसों को इस वक्त बचा के चलिए, अपने relationship में को भी बचा के चलिए और बैलेंस संतुलन बना के चलिए। बैलेंस संतुलन बनाना इस वक्त ज़रूरी है। जैसे होता है ना, कई बार आप कई सारे बहुत सारे इन्वेस्टमेंट कर दिया कहीं मनी का, या बहुत सारी शॉपिंग कर ली, जितना नीडेड है उतना करिए और बैलेंस बना के चलिए, सेविंग्स करिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो life में आपकी फाइनेंशियली स्टेबिलिटी बनी रहेगी। इस वक्त March के month में एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि आपको बिल्कुल फ्री रहना है, कोई दिमाग में कोई टेंशन लेना ही नहीं है। टेंशन, टेंशन को आप बिल्कुल पेंशन दे दीजिए, जो अमिताभ बच्चन जो डायलॉग है। तो इस वक्त ज़रूरी है कि March के month में आप बिल्कुल फ्री माइंडेड घूमिए, बहुत ज़्यादा अपने को बाउंड मत करिए कि वहाँ नहीं जाना, वहाँ नहीं जाएंगे, घूमने नहीं जाएंगे। बिल्कुल जाइए जहाँ जहाँ मन करे, जैसे उड़ता हुआ पंछी नहीं होता है, बस वैसे ही घूमिए फिरिए, जहाँ जाना है वहाँ, जहाँ आपको फ्रेश लगता है वहाँ जाइए, जहाँ आपको अच्छा लगता है वहाँ घूमिए फिरिए, अकेले चले जाइए, कोई संग में नहीं है, कोई बात नहीं है। इस वक्त आपकी फ्रीडम बहुत ज़रूरी है, आज़ादी इस वक्त आपको अपने आप को देना बहुत ज़रूरी है। रिश्ते में भी थोड़ा सा फ्रीडम छोड़ के रखिए, किसी के बहुत पीछे या बहुत ज़बरदस्ती मत करिएगा, relationship में भी नहीं। अपने जैसे होता है ना, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि चीज़ पे ये नहीं मिला नहीं मिला, छोड़ दीजिए कुछ समय के लिए, तो सिचुएशन अपने आप ही हैंडल हो जाएगी। आप लोग के अंदर एक टीचर की क्वालिटी मुझे दिख रही है, होती है। टीच करना, एडवाइस करना काफ़ी अच्छा रहता है।
अगर कोई जना के पास आ रहा है मदद के लिए तो उसकी मदद कर दीजिएगा। उसको कुछ एडवाइस अगर चाहिए है तो दे दीजिएगा। यूनिवर्स आपको पलट के आपको भी हेल्प और सपोर्ट पूरा देगी। आपकी इंटेंशन पावर काफ़ी अच्छी है और आपकी इंट्यूशन पावर काफ़ी अच्छी दिख रही है। सही क्या है, गलत क्या है, बहुत अच्छे से आप पहचान जाएँगे। तो I think the message is very clear from the divine energies. Thank you so much, thank you so much.